हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम इस ट्यूटोरियल में सीखने वाले हैं एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम करेंगे। जिस देख सकते हो आप, एक लाइव जो ये React JS की वेबसाइट है, प्रोजेक्ट है, उसको क्रिएट करना सीखेंगे। फुल्ली Responsive Website जिसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट हम यूज करने वाले हैं दोस्तों। देख सकते हो आप होम पेज पे, और ये फुल्ली रिस्पॉन्सिव होने वाली है दोस्तों। यहाँ पे आप मेन्यू बार बनाना सीखोगे, NavBar मोबाइल के लिए सेपरेटली और डेस्कटॉप के लिए सेपरेटली आप देख सकते हो। और ये एक मल्टी पेज वेबसाइट है दोस्तों। तो मैं आपको React JS में बेसिकली सारा कंपोनेंट के ऊपर ही वर्क होता है, तो बट मैं आपको इसके अंदर राउट Routing भी सिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप मल्टी पेज वेबसाइट बना सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो ये सिंगल पेज वेबसाइट नहीं है, इसके अंदर सेपरेटली हमने हर एक पेज के लिए राउट बना रखा है। तो ऊपर जो यूआरएल है आप चेक कर सकते हो, वो चेंज हो रहा है। और साथ ही हम कॉन्टैक्ट अस पेज में आप हम कॉन्टैक्ट फॉर्म भी बनाना सीखेंगे और हैंडल करना सीखेंगे। उसके साथ ही एक चैट बॉक्स भी बनाएंगे दोस्तों व्हाट्सएप के लिए। यहाँ पे जब भी हम यूज़र कुछ लिख के चैट पे क्लिक करेगा तो वो सीधा व्हाट्सएप के ऐप में उसको रीडायरेक्ट करेगा। साथ ही आप देख सकते हो यहाँ फूटर में हम स्क्रॉल टू टॉप ऑप्शन भी लगाएंगे और कुछ एक लिंक्स जो है हम फूटर में भी क्रिएट करेंगे। साथ में सोशल आइकन वगैरह हम फूटर में भी इसके अंदर देंगे, जो भी हमारे सोशल मीडिया आइकन्स होते हैं हमारे ब्रांड के रिलेटेड। सो ये प्रोजेक्ट आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। अगर आप किसी के लिए प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो React JS पे, या फिर कोई पोर्टफोलियो वेबसाइट बनाना चाहते हो, या कोई और स्टैटिक इस तरीके की वेबसाइट स्कूल कॉलेज के लिए प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो, तो ये बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर मैं Step by Step आपको बिल्कुल स्क्रैच से सिखाने वाला हूँ। बनाना भी सिखाऊंगा और कैसे इसको डिप्लॉय करेंगे वो भी सिखाने वाला हूँ दोस्तों, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपने प्रोजेक्ट को।
सो, दोस्तों इस प्रोजेक्ट के लिए हम React JS का यूज करने वाले हैं और जो टूल यूज करने वाले हैं हम वो Vite यूज करने वाले हैं। जो फ्रंट एंड टूल यूज करेंगे, फ्रेमवर्क यूज करने वाले हैं, वो Vite का यूज करने वाले हैं हम। सो, दोस्तों और जो CSS के लिए है हम इसके अंदर Tailwind CSS use करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम अपना जो प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो प्रोजेक्ट का इंस्टॉल कर लेते हैं। सो, मैंने जस्ट एक फोल्डर क्रिएट कर लिया है दोस्तों, यहाँ पे नोड Vite का, इसके अंदर अभी कुछ भी नहीं है और इसको मैंने VS कोड में ओपन कर रखा है, जैसा कि आप देख सकते हो। सबसे पहले आ, अपने को जो प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए कमांड देना है वो इस तरीके से कमांड देना है, npm create vite at the rate latest, और उसके बाद आपको प्रोजेक्ट का नाम देना है। यहाँ पे आप जो भी प्रोजेक्ट का नाम देना चाहते हो वो आप दे सकते हो। उसके बाद हाइफन हाइफन और ये टेम्पलेट सेलेक्ट करने के लिए है दोस्तों।
dash dash space dash dash template React. So इस, इस कोड को जो इस कमांड है इसको आपको जस्ट वी एस कोड में पेस्ट कर देना है और एंटर कर देना है। ये आपके लिए बेसिक जो स्ट्रक्चर है वो सेट कर देगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। सो सबसे पहले तो हम अभी हम नोड वाई टी पे हैं, तो हम सी डी करके जो है यहाँ पे आप देख सकते हो इन्होंने यहाँ पे ये बता भी रहा है, तो सी डी करके हम आई वी एफ सेंटर में चलते हैं और इसको हम कर देते हैं क्लियर। और एक बार इसको जो आ, क्योंकि यहाँ पे अभी देख सकते हो नोड मॉड्यूल नहीं है, तो इसको हम एन पी एम आई करेंगे ताकि जो डिपेंडेंसी है वो डाउनलोड हो सके। सो यहाँ पे हम एन पी एम आई कर लेते हैं और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो अब जो नोड मॉड्यूल्स है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों एक नोड मॉड्यूल्स का फोल्डर बन गया और जो भी डिपेंडेंसी है वो डाउनलोड हो चुकी है। सो इसको भी मैं क्लियर कर लेता हूँ और अब हम इसको एक बार रन करके देख लेते हैं, N P M run dev. So दोस्तों देख सकते हो ये जो प्रोजेक्ट है वो हमारा रन हो चुका है। इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ अपने आ, हमारी जो वेबसाइट है हमें ये बनानी है दोस्तों। अभी फ़िलहाल हम देखते हैं क्या बनाया है यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हो वाइट प्लस React का एक जो होम पेज है वो बन गया है। क्लिक करने पे वन टू थ्री फोर ये काउंटिंग चल रही है। तो बेसिकली हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रनिंग स्टेट में आ चुका है। यहाँ पे मैं आपको इसका थोड़ा स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करना चाहूँगा। एसेट्स के अंदर जो है हम जितने भी जो ये इमेजेस वगैरह यूज कर रहा है कर रखा है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो जो ये इमेजेस हैं और जो जितने भी सारे ये इमेजेस आइकन्स वगैरह हैं वो सारे हम एसेट्स के अंदर, मतलब जो भी स्टैटिक फाइल है वो हम एसेट्स के अंदर रखने वाले हैं। सो, यहाँ पे तो ये एसेट हो गया और बाकी app dot C S S और app dot J S X जो मेन सी एस एस फाइल है इसके अंदर वो रूट जो ये यूज हो रहा है दोस्तों यहाँ पे, मतलब अभी जो सी एस एस यूज हो रहा है वो ये वाली फाइल से यूज हो रहा है। बाकी आप यहाँ पे app dot J S X में देख सकते हो ये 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 जो फाइल है ये रिस्पॉन्सिबल रहेगा हमारी राउटिंग वगैरह को हैंडल करने के लिए। जो भी राउटिंग, जैसे कि हम यहाँ पे जो भी पेजेज बनाएंगे तो इसकी राउटिंग वगैरह जो है वो हम app dot J S X में डिफाइन करेंगे। और main dot J J S X जो है वो मेन फाइल है दोस्तों, वो app dot J S X को इसमें मतलब जो जैसे ही हम रन करते हैं देख सकते हो यहाँ पे हमने app dot J S X को कॉल कर रखा है यहाँ पे। सो ये आ, एक तक, एक तरीके से कह सकते हो ये एंट्री फाइल है, एक तरीके से प्रोजेक्ट में घुसने के लिए एंट्री फाइल है। इसके अंदर हम कोई भी चेंजेस जनरली नहीं करने वाले हैं। मेन काम हमारा app dot J S X और एस आर सी के अंदर यहाँ पे हम फोल्डर बनाएंगे दो, एक कंपोनेंट्स का और एक पेजेस का।
सो दोस्तों, कंपोनेंट और पेजेस में हम अपने कंपोनेंट्स के फोल्डर में जितने भी कंपोनेंट्स हम अपनी वेबसाइट पे यूज करेंगे वो बनाएंगे, और पेजेस के अंदर जितने भी पेजेस वेबसाइट पे यूज हो रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो अबाउट है, सर्विसेज है और टेस्टिमोनियल है, कॉन्टैक्ट है, ये जितने भी पेजेस यूज हो रहे हैं वो हम पेजेस के अंदर सेव करेंगे। अब यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हो कि, अ, यहाँ पे बहुत सारे कंपोनेंट्स भी हो रहे हैं, जैसे कि पहला हीरो इमेज है, फिर अबाउट वाला सेक्शन है, फिर वाई एस का है, अदर सर्विसेज है, ये जितने भी अवर सर्विसेज है, जितने भी ये कंपोनेंट्स है ना दोस्तों, ये कंपोनेंट्स वाले फोल्डर में हम क्रिएट करेंगे और पेजेस वाले फोल्डर में जस्ट हम पेजेस क्रिएट करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर बनाना सिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर क्रिएट कर लेता हूँ कि किस तरीके से जो है File Structure हमारा होने वाला है। सो यहाँ पे सबसे पहले तो हम एक कंपोनेंट्स का फोल्डर बनाएंगे। एस आर सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना और न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेना है। सो यहाँ पे हम कंपोनेंट्स का एक फोल्डर बनाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये हो गया कंपोनेंट्स, और एक और फोल्डर बनाएंगे हम, अ, पेजेस का। ठीक है दोस्तों, अब ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पे जो हम फोल्डर बना रहे हैं फर्स्ट लेटर कैपिटल में ही रखना। सो यहाँ पे आप देख सकते हो एक कंपोनेंट्स का फोल्डर बना लिया और एक पेजेस का हमने फोल्डर बना लिया है। अभी बेसिकली हमारे, अ, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। सो यहाँ पे हम सबसे पहले, अ, अपने जो नाम है इस एप्लीकेशन का वो चेंज कर लेते हैं। देख, देख सकते हो यहाँ पे वाइट प्लस React आ रहा है। सो index dot H T M L में हम जाके अपना जो टाइटल है वो चेंज कर लेते हैं। इसका हम नाम दे देते हैं आई वी एफ सेंटर। ठीक है दोस्तों, ओके, और इसको कंट्रोल एस करते हैं। अब देखना ये लाइव यहाँ पे चेंज हो चुका है आई वी एफ सेंटर। और ये देख सकते हो यहाँ पे वाइट का जो, अ, आइकन आ रहा है ये भी लेटर ऑन हम चेंज करेंगे, फ़िलहाल इसको रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सो यहाँ पे अभी हमने कंपोनेंट्स का एक फ़ोल्डर बना लिया है और पेजेस का एक फ़ोल्डर बना लिया है। सो पेजेस के अंदर जो है हमें चाहिए, अ, क्योंकि हमें तीन पेजेस बनाने हैं तो हम पेजेस के अंदर बना लेते हैं, अ, अपने तीन पेजेस। सो यहाँ पे एक तो बनाना है अपने को about dot J S X. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, चेक करते हैं about dot J S X है एक तो, और उसके बाद जो है इसको मैंने स्मॉल में लिख दिया है। एक काम करता हूँ, इसको फर्स्ट लेटर कैपिटल में कर देते हैं। ओके, दूसरा एक फ़ाइल हमें बनाना है यहाँ पे, आ, क्या है दूसरा हमारा सर्विसेज का एक फ़ाइल बनाना है। सो एक और फाइल बना लेते हैं सर्विसेज dot J S X, ठीक है दोस्तों। और तीसरा टेस्टिमोनियल्स का है, तो टेस्टिमोनियल्स का भी एक पेज बना लेते हैं हम। ओके, न्यू फाइल और यहाँ पे dot J S X first letter capital में। और फोर्थ पेज जो है वो कॉन्टैक्ट का है, तो एक और पेज बना लेते हैं contact dot J S X. So यहाँ पे हमने जो है चार फाइल क्रिएट कर ली है। अब कंपोनेंट में सबसे पहले हम सिर्फ दो कंपोनेंट बना लेते हैं दोस्तों, एक हेडर और एक फुटर। सो यहाँ पे header dot J S X और एक और फाइल बनाएंगे हम footer dot J S X, ठीक है। और एक और बना लेते हैं दोस्तों नेव बार, जो हमारा मेन्यू बार होगा ना उसके लिए। So nav bar dot J S X, okay. So सबसे पहले मैं यहाँ पे जो बेसिक एक लिख लेता हूँ, ये अबाउट पेज हो गया, ये हमारा सर्विस पेज हो गया, ये टेस्टिमोनियल पेज हो गया दोस्तों, और ये जो है वो कॉन्टैक्ट पेज हो गया, और ये हेडर हो गया, और ये फुटर हो गया, और ये हो गया हमारा नेव बार। सो दोस्तों ये हमने कुछ फाइल्स जो हमारी स्ट्रक्चर है वो हमने क्रिएट किया है। अब इनको हम बारी बारी से कॉल कर लेते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर। अभी आप देख सकते हो अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, ये सेम यही दिख रहा है। सो दोस्तों सबसे पहले अपने को जाना है ऐप डॉट जे एस एक्स में, और यहाँ पे जो भी आ, पहले से कोड लिखा हुआ है दोस्तों उसको जो है मैं डिलीट कर देता हूँ। बेसिकली इसके अंदर मुझे आ, ये वाला पार्ट चाहिए होगा, बाकी कुछ भी नहीं चाहिए। सो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और इसको पेस्ट कर लेता हूँ। इसको भी एक मिनट मैं ये कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मेरे को ये वाला फाइल चाहिए होगा। सो, दोस्तों मैंने यहाँ पे सारा डिलीट कर दिया है। अब सो इसको मैं अगर अभी कंट्रोल एस करूँ दोस्तों, और अभी अब अगर हम प्रोजेक्ट पे चलते हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऐप लिखा आ रहा है, क्योंकि अभी हमने यहाँ पे ऐप लिख रखा है। सो, इसी के अंदर हम राउट वगैरह सब कुछ इंस्टॉल करने वाले हैं दोस्तों। सो, सबसे पहले आपको एक पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा दोस्तों, जिसका नाम है React Router डोम, जिससे कि जो भी ये पैकेज जो है वो हमारा जो भी ये आप देख सकते हो यहाँ पे जो सर्विसेज टेस्टिमोनियल पे आप यहाँ पे जो ये यूआरएल चेंज हो रहा है दोस्तों, उसके लिए ये पैकेज ही रिस्पॉन्सिबल है। बेसिकली ये पैकेज हम राउट्स के लिए यूज करते हैं। सो, सबसे पहले कंट्रोल सी करके आपको जो है एन पी एम ये राउट इंस्टॉल कर लेना है। सो, जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करोगे आपके उसके बाद जो है वापस से मैं एक बार प्रोजेक्ट को रन कर लेता हूँ, N P M run dev, और जो हमारा प्रोजेक्ट है आप देख सकते हो यहाँ पे वापस रन हो रहा है। सो, यहाँ पे जो है हम जो अपना अभी हमने जो React Router डोम हमने जो यूज़ किया है उसको हम यूज़ करने वाले हैं, जो पैकेज इंस्टॉल किया है उसको यूज़ करेंगे दोस्तों। सो, सबसे पहले जो हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं दोस्तों अपने React Router डोम को, और उसके अंदर जो जो चीज़ें हम यूज करेंगे वो हम यूज कर लेते हैं। सो, यहाँ पे हम लिखेंगे इंपोर्ट और
करली ब्रेसेस लगाएंगे दोस्तों। और यहाँ पे हम ब्राउज़र राउटर, एक तो हम ब्राउज़र और राउटर, ठीक है दोस्तों, एक ब्राउज़र राउटर चाहिए हमें और एक राउट्स चाहिए हमें और एक जो है वो हमें राउट चाहिए। सो ये तीन फंक्शनैलिटी हमें चाहिए React Router डोम से। फ्रॉम और यहाँ पे कॉलन React Router डोम ये आ रहा है दोस्तों, और सेमी कॉलन लास्ट में लगा देंगे। सो यहाँ पे हमने जो है वो यूज कर लिया है दोस्तों। अब इसके अंदर जो है हम अपना कॉल करने वाले हैं दोस्तों। तो सबसे पहले जो मैं ये डिव है इसको हटा देता हूँ और रिटर्न के अंदर जो है दोस्तों यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, ओपन ब्रैकेट लगाएंगे दोस्तों और यहाँ पे जो है हम कॉल करेंगे, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे हम कॉल करने वाले हैं अपने ब्राउज ब्राउज़र राउटर को। सो यहाँ पे हम, ठीक है, और अंदर ब्राउज राउटर के अंदर जो है दोस्तों हम अपने हेडर को कॉल करेंगे सबसे पहले। सो यहाँ पे मैं हेडर को कॉल कर लेता हूँ। कॉल करने के लिए दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे जो ओपन ब्रैकेट है वो लगाना है आपको और इस तरीके से स्पेस दे के और इसको क्लोज कर लेना है। ये एक तरीके से कॉल हो गया, बट अभी ये काम ख़त्म नहीं हुआ दोस्तों, इसको हमें इंपोर्ट भी करना पड़ेगा ऊपर, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑप्शन नहीं आया हमारे पास इंपोर्ट करने का, तो हम इसको इंपोर्ट भी करेंगे। तो इंपोर्ट करने के लिए सिंपली इंपोर्ट यहाँ पे आपको लिखना है टॉप पे। यहाँ पे मैं थोड़ा स्पेसिंग क्रिएट कर देता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा बड़ा भी कर देता हूँ दोस्तों, ताकि आपको जो है वो क्लियर दिखे। ओके, सो यहाँ पे इंपोर्ट और हेडर को इंपोर्ट करना है हमें फ्रॉम, हमें कहाँ से करना है तो यहाँ पे हम हमें कंपोनेंट्स के अंदर हमारा हेडर है, आप यहाँ पे देख सकते हो। सो यहाँ पे एक स्टेप हम ऊपर जा रहे हैं, अभी देख सकते हो हम app dot A S X के अंदर है, तो इसके पीछे जाने के लिए हम यहाँ पे डॉट लगाएंगे और स्लैश लगाएंगे। यहाँ पे हमारा फोल्डर कंपोनेंट्स दिख रहा है, इसको सिलेक्ट करेंगे और स्लैश दबाएंगे और हेडर को इंपोर्ट कर लेंगे। अब जैसे ही मैं इसको सेव करूँगा दोस्तों, आप यहाँ पे मैंने सेव किया, आप देखना यहाँ पे हेडर भी आ गया होगा। अब देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो हेडर है वो आ चुका है। सो, इसी तरीके से जो है हम फुटर को भी कॉल कर लेंगे। सो, यहाँ पे मैं फुटर, ठीक है दोस्तों,
और फुटर यहाँ से इस तरीके से कॉल कर लेते हैं। और यहाँ पे जो ब्राउज राउटर के नीचे हम यहाँ पे फुटर को कॉल कर लेते हैं। सो अब मैं जब इसको कंट्रोल एस करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो हेडर और फुटर दोनों आ चुका है। सो अब अपने को जो है राउट क्रिएट करने पड़ेंगे पेजेस के लिए, जो अबाउट अस और टेस्टिमोनियल वगैरह पेजेस हैं उसके लिए हमें राउट क्रिएट करने पड़ेंगे। सो जस्ट यहाँ पे हम एक राउट्स ये कॉल कर लेते हैं दोस्तों, और राउट्स के अंदर हम जितने भी हमारे राउट है वो कॉल करेंगे। सो यहाँ पे हम लिखेंगे राउट, और राउट के अंदर हम पाथ, जो भी हमारा पाथ देना चाहते हैं दोस्तों वो देंगे, और इसके अंदर इक्वल्स टू, और जो भी हमारा पाथ है मान लो अबाउट जो हम यूआरएल में चाहते हैं वो देंगे। उसके बाद इस तरीके से, और उसके बाद जो है हम एलिमेंट लिखेंगे यहाँ पे जो हमारा एलिमेंट होने वाला है, और इक्वल्स टू, और इसके अंदर करली ब्रेसेस के अंदर जो सेम जैसा हमने ये हेडर कॉल किया ना, इसी तरीके से हम यहाँ पे जो है वो कॉल कर देंगे क्या, अबाउट कंपोनेंट, जो भी हमने अबाउट पेज बनाया है। बेसिकली पेजेस भी कंपोनेंट ही है दोस्तों इसके अंदर। सो अबाउट हमने यहाँ पे कॉल कर दिया, बट हमें इसको इंपोर्ट भी करना पड़ेगा सेम तरीके से। सो यहाँ पे हम आ, ये अबाउट को इंपोर्ट कर लेते हैं, और ये कंपोनेंट्स में नहीं है दोस्तों, ये हमारे पेजेस में है, देख सकते हो यहाँ पे ये पेजेस में है। सो यहाँ पे पेजेस करेंगे और अबाउट करेंगे, और यहाँ पे आप देख सकते हो आ, हमने इसको अभी राउट को क्लोज नहीं किया है। सो इसको जो है हम इस तरीके से क्लोज कर देंगे। सो अगर मैं इसको अब सेव करूं और आप वापस से यहाँ पे आओगे, और यहाँ पे अगर मैं होम पेज पे तो हमारा हेडर और फुटर आ रहा है। सो अगर मैं यहाँ पे अबाउट पे जाता हूँ, मान लो अबाउट पे जाता हूँ, तो देख सकते हो यहाँ पे अबाउट भी आ रहा है। सो अभी अगर मैं अबाउट पेज पे जाता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो इसको कैपिटल में कर देते हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कैपिटल में हो चुका है। सो हमारा अबाउट पेज जो है वो काम कर रहा है। सो इसी तरीके से हमने जो भी पेजेस बनाए हैं, कॉन्टैक्ट, सर्विसेज और टेस्टिमोनियल, इन सबको ही हमें कॉल कर लेना है। सो मैं इसको वापस से कॉपी कर देता हूँ तीन बारी। यहाँ पे जो है हमारा आने वाला है, देख सकते हो, एक तो हमारा सर्विसेज रहेगा। सो सर्विसेज के लिए सर्विसेज जो भी आप यहाँ पे पाथ में यूआरएल दे रहे हो दोस्तों, अगर आप सर्विस दोगे तो आपका जो यूआरएल राउट पाथ होगा वो सर्विस हो जाएगा। सो आप अपनी मर्जी से जो भी आपको यहाँ पे देना है वो आप दे सकते हो। साथ में आपको यहाँ पे अपना जो फंक्शन है इसको कॉल करना पड़ेगा कंपोनेंट को। आ, इसी तरीके से हम एक और जो हमारा टेस्टिमोनियल है इसको भी कॉल कर लेते हैं। सो यहाँ पे टेस्टिमोनियल आ जाएगा। ओके, टेस्टिमोनियल्स भी हमने कर लिया। और लास्ट में हमारा कॉन्टैक्ट था, यूआरएल में हम स्मॉल लिखेंगे और यहाँ पे कॉन्टैक्ट।
ठीक है दोस्तों, सो इसको कंट्रोल एस कर लेते हैं। सो अभी अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर मैं कॉन्टैक्ट पे जाऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये कंसोल में अभी एरर देगा क्योंकि हमने अभी इसको इंपोर्ट नहीं किया है दोस्तों। सो जिस तरीके से हमने अबाउट को किया उसी तरीके से हम अपने जो बाकी के तीनों कंपोनेंट है, कंपोनेंट है उसको इंपोर्ट कर लेंगे। सो यहाँ पे हमने सर्विसेज को कर लेना है, उसके बाद टेस्टिमोनियल्स और उसके बाद कॉन्टैक्ट। सो कंट्रोल एस करेंगे वापस से। आ, अभी भी देख सकते हो ये कुछ एरर दे रहा है, देख लेते हैं एक बार क्या एरर है। ओके, हमने यहाँ तो चेंज कर दिया बट यहाँ पे हमने चेंज नहीं किया है दोस्तों। सो इस तरफ भी हम चेंज करना पड़ेगा हमें, टेस्टिमोनियल्स और सर्विसेज। ओके, अब ये जो एरर है वो देख सकते हो वो हट चुका है और हम वापस से अपने आ, इसके अंदर देख सकते हो कॉन्टैक्ट के अंदर कॉन्टैक्ट आ रहा है और अगर मैं अबाउट पे जाता हूँ तो अबाउट आ रहा है और अगर हम टेस्टिमोनियल्स के ऊपर जाते हैं तो टेस्टिमोनियल्स आ रहा है। सो, दोस्तों इस तरीके से जो है हमने अपना जो बेसिक राउट है वो भी हमने अपने प्रोजेक्ट के लिए क्रिएट कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप इंस्पेक्ट करके ये जो कंसोल है दोस्तों ये आपको एरर फाइंड आउट करने में हेल्प करता है। तो इस तरीके से आप कंसोल को ओपन कर सकते हो और यहाँ पे कुछ भी एरर आएगा तो अगर मान लो मैं यहाँ पे कोई भी एक गलती कर देता हूँ, मान लो ये इस तरीके से इसको कंट्रोल एस करता हूँ तो यहाँ तो एरर आ ही रहा है, साथ में यहाँ देखो यहाँ पे भी एरर आ रहा है और यहाँ पे भी एरर आ रहा है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये बेसिकली आपको हेल्प करेगा ये कंसोल जो है वो एरर फाइंड आउट करने में। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बता रहा है कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ है भाई, तो यहाँ पे देख सकते हो ये एरो दे रहा है इस तरीके से। सो, ये स्पेलिंग मिसमैच है दोस्तों, जैसे इसको कंट्रोल एस करूँगा यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा प्रोजेक्ट रन कर रहा है।
सो, दोस्तों इस तरीके से जो अपने प्रोजेक्ट के लिए आप जो ब्राउज़र राउट है और जो डिफरेंट पेजेस के जो राउट है वो आप क्रिएट कर सकते हो। और ये सेम किसी कोई भी प्रोजेक्ट आप React में बनाओगे ये सेम इस तरीके से ही क्रिएट होगा। सो, हमने अभी तक जो है अपना File Structure और जो राउट है वो दोनों ही अपने प्रोजेक्ट के लिए क्रिएट कर लिया है।
सो, दोस्तों चलिए अब सबसे पहले हम अपने हेडर को सेट कर लेते हैं। इसके अंदर जो हेडर का कोड है उसको कंप्लीट कर लेते हैं। सो हेडर के अंदर बेसिकली अपने को क्या चाहिए, नैवबार चाहिए टॉप के ऊपर। तो यहाँ से जो है मैं इसको हटा देता हूँ दोस्तों और यहाँ पे जो है जस्ट अ मिनट,
यहाँ पे जो है हमें हेडर नहीं चाहिए, यहाँ पे हमें चाहिए Navbar. सो Navbar को हम कॉल कर लेते हैं। फ़िलहाल आप देख सकते हो यहाँ पे हेडर आ रहा है। सो हमें Navbar चाहिए। सो इसको इंपोर्ट भी करना पड़ेगा। इंपोर्ट Navbar फ्रॉम ये रहा दोस्तों। तो हमने इंपोर्ट कर लिया, अब सेव कर दिया, इसको चेक करते हैं। अब हमारे यहाँ पे Navbar आ चुका है। अब जो अपना कोड है हम मेन्यू का, वो अपने Navbar में यहाँ पे लिखेंगे। सो, दोस्तों सबसे पहले आ, यहाँ पे Navbar के लिए हम क्या करते हैं, Tailwind मेन्यू करके सर्च करते हैं। और यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हो Tailwind CSS का एक Tailwind UI का यहाँ पे हमें Navbar दिख रहा है। सो, इस Navbar से हमारा काम चल जाएगा। आप देख सकते हो सेम ही Navbar है, बस हमको ये नहीं चाहिए। और अगर हम अपनी वेबसाइट पे जाते हैं तो आप देख सकते हो हमें कुछ इस तरीके का चाहिए। सो, ये वाला ही हम यूज कर लेते हैं। इस वाले आइकन को हम राइट साइड में कर देंगे। सो, इसको यूज करने के लिए दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कोड पे क्लिक करने के बाद ये देख सकते हो यहाँ पे सबसे पहले आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आप कौन से वाले फॉर्मेट में यूज करना चाह चाहते हो, HTML, view या फिर React. तो हम React यूज कर रहे हैं तो हम React वाला पार्ट कॉपी करेंगे। सो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पूरी कोड जो है वो कॉपी कर लेता हूँ। सो यहाँ पे Navbar के अंदर आ, मैं इसको पेस्ट करता हूँ और एक बारी कंट्रोल एस करता हूँ। सो जैसे ही कंट्रोल एस करता हूँ देख सकते हो अभी ये फ़िलहाल एरर दे रहा है। क्यों एरर दे रहा है? क्योंकि जो इसके अंदर जो पैकेज है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा। इसकी जो डिपेंडेंसी पैकेज है आप देख सकते हो यहाँ पे ये वाला पैकेज यूज हो रहा है। सो हमें ये पैकेज जो है, ये वाला पैकेज और एक ये हीरो आइकन्स का, ये दो पैकेज हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो जस्ट आपको क्या करना है, इसको सर्च कर लेना है गूगल पे इस तरीके से, और यहाँ पे जो ये NPM वाला लिंक है इसको कॉपी करके इसको कॉपी करना है और यहाँ पे जा करके पहले कंट्रोल सी से इसको स्टॉप करते हैं। उसके बाद हम जो है ये पैकेज जो है वो इंस्टॉल कर लेते हैं। और दोस्तों एक चीज़ का और ध्यान रखना, आप अभी देख सकते हो जो प्रोजेक्ट का वो अभी ये Navbar और होम ये कॉर्नर में आ रहा है, पहले सेंटर में आ रहा था। एक्चुअली जो React के प्रोजेक्ट में कुछ CSS पहले से भी डला हुआ होता है, तो यहाँ पे आप मेक श्योर करना कि इंडेक्स डॉट सी एस एस में ये Tailwind वाला ही पार्ट हो। उसके अलावा अगर आपके पास कोई भी
बाय डिफ़ॉल्ट सी एस एस हो तो उसको रिमूव कर देना। मैंने रिमूव कर दिया है इसके अंदर से। और सेम इसके अंदर एक यहाँ पे भी आपको इसमें भी ऐप डॉट सी एस एस में भी कुछ डेटा मिलेगा, कुछ कोड मिलेगा, उसको भी आपको रिमूव कर देना है। सो, जितने भी डिफ़ॉल्ट सी एस एस है उसको रिमूव कर देना है। तो देख सकते हो दोस्तों ये जो हमारा पैकेज है वो इंस्टॉल हो चुका है। अभी हमें एक और पैकेज डालना पड़ेगा, आप देख सकते हो हीरो आइकन्स का भी, तो इसको भी हम इंस्टॉल कर लेते हैं। सो, यहाँ पे ये रहा लिंक और इसको यहाँ से हम कॉपी करेंगे और इसके अंदर इस तरीके से इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। सो, देख सकते हो दोस्तों ये पूरी तरीके से इंस्टॉल हो चुका है। अब हम रन करते हैं अपने प्रोजेक्ट को। So N P M run dev. So देख सकते हो अभी कोई एरर नहीं है। अभी चेक करते हैं अपनी वेबसाइट को और देख सकते हो ये सक्सेसफुली जो है हमारा इंस्टॉल हो चुका है। सो, अभी हमको बस क्या करना है, इसको रिमूव करना है, इस लोगो को लेफ़्ट में ले जाना है और इस वाले को राइट में लेके जाना है, क्योंकि आप देख सकते हो हमारा कुछ इस तरीके से ही है। ठीक है, तो फिर उसको लेफ़्ट में करने के लिए एक्चुअली हम एक काम करते हैं, सबसे पहले तो देख लेते हैं इस वाले पार्ट को तो रिमूव ही करना है हमको एक्चुअली, बेल वाले आइकन को भी और इसको भी। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं एक बारी। सबसे पहले यहाँ पे हम नेम चेंज कर लेते हैं, एक काम करते हैं, जैसे ये डैशबोर्ड है, हमें डैशबोर्ड नहीं चाहिए, डैशबोर्ड की जगह हमें क्या चाहिए, हमें अबाउट चाहिए। तो यहाँ पे हम अबाउट और यहाँ पे नेम के अंदर अबाउट, और टीम की जगह हमें टीम नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, सर्विसेज चाहिए, तो सर्विसेज कर देते हैं। और यहाँ पे यूआरएल में सर्विस, सर्विसेज और प्रोजेक्ट्स की जगह पे हमें चाहिए टेस्टिमोनियल्स। सो हम यहाँ पे टेस्टिमोनियल्स डाल देंगे और ये इसका भी यूआरएल सेम रहेगा। और यहाँ पे हमें I think contact, yes contact चाहिए, तो यहाँ पे हम कॉन्टैक्ट पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे भी आ, सी बड़ा कर देते हैं टेक्स्ट में। सो कंट्रोल एस करते हैं एक बारी और चेक करते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो आ, हमारा ये आ, वर्क कर रहा है दोस्तों। जब भी मैं सर्विस पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये सर्विस वाला पेज आ रहा है और ये टेस्टिमोनियल में टेस्टिमोनियल, कॉन्टैक्ट में कॉन्टैक्ट आ रहा है। सो, अभी क्या करना है हमको, ये दोनों वाला आइकन जो है वो रिमूव करना है। सो, हम क्या करते हैं, यहाँ पे देख सकते हो ये वाला लोगो आ रहा है दोस्तों, और हम इस लोगो को भी चेंज करेंगे। एक्चुअली हमारा
जो लोगो है वो आ, हमने यहाँ पे, मैंने इसके अंदर क्या है दोस्तों, एसेट्स के अंदर जो अपनी जो भी फाइल्स यूज करने वाला हूँ वो भी मैं इसके अंदर मैंने पेस्ट कर चुका हूँ। सो यहाँ पे जो भी जैसे कि लोगो है तो मैंने हीरो में क्या यूज करना है, जो इमेजेस है वो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एसेट्स के वाले फोल्डर में पेस्ट कर दिया। बाकी कोई भी प्रोजेक्ट में चेंज नहीं किया मैंने, बस जस्ट इसके अंदर अपडेट किया और सी एस एस हटाया था जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। सो इसके अंदर देख सकते हो आप लोगो एक हमने ऑलरेडी जो है वो ले रखा है, हमें ये वाला लोगो यूज करना है तो हम यही ये वाला ही लोगो यूज़ करेंगे दोस्तों। सो सबसे पहले तो एक बारी जो ये बेल आइकन का बटन है आप देख सकते हो, ये बटन है दोस्तों, ये बेल आइकन का बटन हमें नहीं चाहिए, इसको हटा देते हैं और कंट्रोल एस करते हैं और चेक करते हैं। देख सकते हो बेल आइकन हट चुका है पूरी तरीके से। बाकी हमें और क्या नहीं चाहिए, हमें ये वाला भी ऑप्शन नहीं चाहिए ड्रॉप डाउन वाला। सो इसको भी हम रिमूव कर सकते हैं। इसको रिमूव करने के लिए देख सकते हो ये वाला पूरा जो मेन्यू है ना दोस्तों, ये इसके अंदर ही सेटिंग्स वगैरह है, सब कुछ साइन आउट वगैरह, ये पूरा मेन्यू जो है ना हमें ड्रॉप डाउन वाला ये हमें नहीं चाहिए। ये ड्रॉप डाउन से लेके मैं ये पूरा ही रिमूव कर देता हूँ, ये अपने को चाहिए ही नहीं। सो यहाँ पे आप देख सकते हो आप हमारा जो ये मेन्यू है ये भी रिमूव हो चुका है। सो इसका भी कोई काम नहीं है, ये देख सकते हो ये इसी का पार्ट था। सो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे इसका कोई यूज नहीं है, अब इसको भी हम रिमूव कर देते हैं। सो अभी हमारा प्रोजेक्ट बिल्कुल जो है वो ओके चल रहा है दोस्तों। बस इस वाले जो लोगो है उसको यहाँ पे हमें लेफ़्ट में चाहिए और ये वाला राइट में चाहिए। तो हमें एक बार हम देख लेते हैं कि एक मिनट मैं एक बार इंस्पेक्ट करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो ये इस तरीके से खुलेगा। आपको मोबाइल व्यू पे आना है और एक बार इसको चेक चेकआउट कर लेते हैं कि ये आ, यहाँ पे देखो आप आ, इस वाले पे है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो। सो अगर मैं यहाँ पे आप देखो, जस्ट अ मिनट, ओके ये रहा। सो इस क्लास को आप देखो, आ, इस वाले क्लास को हमें ये ये पूरा जो है अपने को हमें राइट साइड में करना है। सो यहाँ पे देख सकते हो लेफ्ट जीरो दिया हुआ है, तो हमें इसको बस जस्ट राइट करना है। तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं ये कहाँ है ये कोड। सो मैं इसमें कंट्रोल एफ करके सर्च करता हूँ तो देख सकते हो ये रहा ये कोड। जस्ट इसको हमें राइट कर देना है दोस्तों, हमें राइट में चाहिए तो ठीक है, राइट जीरो कर देता हूँ और कंट्रोल एस करता हूँ। सो देख सकते हो ये राइट में चला गया। तो दोस्तों अभी हमें एक काम और करना है, इस वाले जो लोगो है इसको हमें आ, लेफ़्ट साइड में करना है। तो इसको लेफ़्ट साइड में करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो आ, यहाँ पे जो ये वाला आ,
लाइन है, ये फ्लैक्स वाला आइटम सेंटर है, इसके अंदर जस्टिफाई सेंटर कर रखा है, इस वाली लाइन को हम हटा देंगे इसके अंदर से। आप देख सकते हो यहाँ पे ये, ये रहा। सो इसको अगर मैं जस्टिफाई सेंटर को हटा देता हूँ और कंट्रोल एस करता हूँ, सो आप देख सकते हो जो हमें, जो हमारा रिक्वायरमेंट है वो फिल, फुलफिल जो है वो हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों हमारा जो लोगो है वो यहाँ सेट हो चुका है। उसके बाद जो हमें आप देख सकते हो इसके अंदर जो हमारा मेन्यू है वो राइट साइड में अलाइंड है, तो हमें मेन्यू को राइट साइड में करना होगा। सो उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप देख रहे हो, आ, सबसे पहले मैं अपना लोगो ही चेंज कर देता हूँ। एक काम करता हूँ, सबसे पहले मैं जो लोगो है उसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट लोगो फ्रॉम, सो हमें जो लोगो है वो इंपोर्ट करना है कहाँ से, एसेट्स के अंदर चाहिए हमें। सो डॉट और स्लैश करते हैं, डॉट डॉट स्लैश और एसेट्स के अंदर है लोगो। सो हम ये जो लोगो है वो उसको इंपोर्ट कर लेते हैं और इस लोगो को जो है आ, अपने यहाँ पे कॉल कर लेते हैं। सो अपने लोगो को कॉल कर लेते हैं। अब देख सकते हो जो हमारा लोगो है वो अपडेट हो चुका है यहाँ पे। अब हमारा काम रह गया दोस्तों, इसको जो है अभी राइट साइड में करना है। सो इसको राइट साइड में करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो जो ये एस एम जस्टिफाई स्टार्ट दे रखा है ना आ, इस मेन्यू के अंदर। सो इसको मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे मैं इसको जस्टिफाई बिटवीन कर देता हूँ। सो इसको कंट्रोल एस करते हैं। अब देख सकते हो आ, हमारा जो जो हमारा डिजायर्ड मेन्यू था, नेवबार था, वो हमने क्रिएट कर लिया है। बस हमें अब बैकग्राउंड ग्रेडियंट का यूज करना है वॉयलेट कलर का। बाकी हमारा जो देख सकते हो हमने मेन्यू है वो प्रॉपरली जो है बना लिया है। सो अभी देख सकते हो अगर मैं आ, इसके अंदर अबाउट पे आ रहा हूँ तो ये अबाउट पे है, सर्विसेज पे जा रहा हूँ तो सर्विसेज पे है, टेस्टिमोनियल पे यहाँ पे चेंज हो रहा है और कॉन्टैक्ट भी चेंज हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो हमारा नेवबार का पार्ट है वो कंप्लीट हो गया है दोस्तों। हमने अपना नेवबार जो है वो कंप्लीट कर लिया है। सो दोस्तों नेवबार के बाद अब सबसे पहले हम अपना जो फूटर है उसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। सो फूटर को कंप्लीट करने के लिए दोस्तों वापस से हम अपने इस पे आते हैं और उससे पहले मैं आपको अभी थोड़ी सी चीज़ें बताना चाहूँगा। एक्चुअली इसके अंदर मैंने थोड़े चेंजेस करे थे और उसके बारे में मैंने एक्सप्लेन नहीं किया था। बेसिकली मैंने किया गया था जो भी इसके अंदर जैसे कि
जो जस्टिफाई सेंटर और जस्टिफाई बिटवीन जो यूज़ किया था मैंने, ये सारी चीज़ें जो बेसिकली मैंने इसके अंदर क्लासेस चेंज करी थी Tailwind CSS के। अब देख सकते हो यहाँ पे जैसे कि जो प्रीव्यू था, यहाँ पे अगर मैं आपको चेक कराऊँ तो जो हमारा ये आइकन था वो हमें जो चाहिए था वो राइट साइड में चाहिए था और जो ये लोगो था वो हमें लेफ़्ट साइड में चाहिए था। उसके लिए आप देख सकते हो हमें ये वाला चाहिए था, बट इसके लिए ये कुछ इस तरीके से हम हमें चाहिए था। बट आप देख सकते हो यहाँ पे जो ये वाला वर्जन था इसके अंदर वो पेड था। सो हमने जो फ्री वाला वर्जन था इसी को यूज करके इसके अंदर थोड़े बहुत सी एस एस चेंज करके मैंने जो है आपका जो हमारा रिक्वायर्ड मेन्यू था वो हमने क्रिएट कर लिया था। सो सेम हम फुटर के लिए भी करेंगे दोस्तों। तो फुटर के लिए मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ। सो यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ तो फुटर के लिए एक्चुअली यहाँ पे फ्री में कुछ भी अवेलेबल नहीं है। सो, मैंने क्या किया है दोस्तों, एक फुटर के लिए स्पेशली जो कंपोनेंट है वो मैंने अपनी वेबसाइट पे उसका कोड ऑलरेडी पब्लिश कर रखा है, सेम एज it is जैसा कि ये अपना Navbar का था जो ये वाला कोड है। और मैं आगे ये वाला जो कोड है Navbar का वो भी जो है वो अपनी वेबसाइट पे डाल दूंगा। सो चलते हैं हम अपनी वेबसाइट पे और यहाँ पे जो देख सकते हो जो फुटर का लेआउट है हमें कुछ इस तरीके का लेआउट मिलने वाला है। ये वाला लेआउट मैंने क्रिएट किया है जिसके अंदर सोशल आइकन भी है और इसके अंदर ये देख सकते हो फोर कॉलम का ये फुटर है। सो बेसिकली हम करेंगे वही, सीधा ये जो कोड है वो कॉपी कर लेंगे पूरा का पूरा, यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे इस कोड को और फिर इसके अंदर हम चेंजेज करेंगे। सो हम चलते हैं फुटर में। अभी देख सकते हो फुटर में कुछ भी नहीं है और जो हमारा फुटर है वो ऐसा ही सिंपल शो हो रहा है। इसको रिफ्रेश करके देख लेते हैं और आप देख सकते हो इसको मैं फुटर से रिप्लेस करता हूँ। और इसके अंदर आप देखोगे इसके अंदर एक्चुअली एक तो React Router डोम यूज हो रहा है दोस्तों और एक React आइकन यूज हो रहा है, जो हम फेसबुक और ये ट्विटर वगैरह के जो लिंक्डइन है, जो लिंक्स है, मतलब जो आइकन्स है यहाँ पे नीचे वो वाले यूज हो रहे हैं। तो ये दोनों मैं पहले ही आपको पैकेज इंस्टॉल करवा चुका हूँ। अगर आपने नहीं कर रखा है और आप अगर वीडियो यहाँ से देख रहे हो तो इसको आप ज़रूर पैकेज को इंस्टॉल कर लेना, सेम प्रोसेस है। सो, उसके बाद कुछ इसमें हम चेंजेज करेंगे। सो, सबसे पहले हम सेव करके देखते हैं कि कुछ एरर तो नहीं आ रहा। मैंने इसको सेव कर दिया है और चेक करते हैं। तो सो देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा फुटर है वो रेडी है दोस्तों। यहाँ पे अभी लिंक जो है ये सारे हम अपडेट करेंगे अपने अकॉर्डिंग। सो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं सबसे पहले लोगों को अपडेट कर देता हूँ।
एक काम करता हूँ, लोगो के लिए ये रहा। सो लोगो मुझे इंपोर्ट भी करना पड़ेगा दोस्तों। सो मैं फटाफट से इंपोर्ट कर लेता हूँ लोगो। एक काम करता हूँ, यहीं से कॉपी कर लेता हूँ इंपोर्ट वाली लाइन, सेम लोकेशन पे ही है, तो यहाँ पे मैंने शायद कर रखा था, ये रहा। सो ये इंपोर्ट वाली लाइन मैं इसमें भी पेस्ट कर देता हूँ और जहाँ पे ये हमने स्टेट मतलब जो यूआरएल से कॉल कर रखा है इसको जो है हम करली ब्रेसेस के अंदर पास कर देंगे लोगो। इसको हम करली ब्रेसेस के अंदर लोगो पास कर देंगे, सॉरी यहाँ पे लोगो, ठीक है। और यहाँ पे जो हमारी कंपनी का नाम है वो आ जाएगा दोस्तों। सो यहाँ पे हम आई वी एफ सेंटर लिख देते हैं, आई वी एफ सेंटर, ठीक है। और इसको कंट्रोल एस करते हैं और देख सकते हो आप हमारा लोगो। और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों इसका जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी अच्छा आ रहा है क्योंकि बैकग्राउंड में हमने इसको राउंड कर रखा है और वाइट कलर दे रखा है। सेम हमें यहाँ पे भी यूज कर, करना है, देख सकते हो यहाँ पे हमने ऐसा ही यूज कर रखा है। सो इसको करने के लिए बहुत सिंपल है दोस्तों, एक क्लास ही यूज करना है। ये देख सकते हो ये राउंड फुल और बीजी ग्रे, ये वाली जो क्लास है ना अपने को नैव बार में भी यूज कर लेना है। कहाँ यूज करना है, जहाँ पे हमने इमेज मतलब इमेज को कॉल कर रखा है। सो देख सकते हो ये रहा इमेज वाला क्लास। सो इसी के अंदर हम आ, जो आ, ये ऐड कर देते हैं बीजी ग्रे। और अब अगर हम चेक करें अपनी साइट को तो देख सकते हो ये आ, इसके अंदर ये काफ़ी छोटा आ रहा है दोस्तों। एक्चुअली इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो एच एट है, इसको हम एच ट्वेल्व कर देते हैं। हाइट जो है इसकी आप देख सकते हो अब ये फोर्टी एट पिक्सल का हो गया है। सो और आप ये सारी चीज़ें जो है ना दोस्तों Tailwind CSS पे आप रेफ़र कर सकते हो। जैसे कि अगर आप इस तरीके से सर्च करोगे तो मेन ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा कि किस तरीके से आप कौन कौन से, जैसे कि ट्वेल्व फोर्टी एट पिक्सल के लिए है, फोर्टीन, ऐसे ही कोई भी नंबर आप यूज नहीं कर सकते। जैसे कि यहाँ पे अगर आप फिफ्टीन नंबर यूज करना चाहोगे तो वो नहीं कर पाओगे क्योंकि वो अभी इसके अंदर डिफाइंड नहीं है। सो आप इस तरीके से जो इनकी डॉक्यूमेंटेशन है, मेन जो वेबसाइट है यहाँ पे, उसको रेफ़र कर सकते हो। सो वापस से चलते हैं हम अपने यहाँ पे मैंने ट्वेल्व डाल दिया है और यहाँ पे भी मैं कंपनी का नाम जो है डाल देता हूँ, और जो जस्ट अ मिनट, यहाँ पे ये एसईओ से रिलेटेड है दोस्तों, ऑल टेक्स्ट होना चाहिए ताकि इमेज को आइडेंटिफाई करने में जो सर्च इंजन के क्रोलर्स हैं उनको आसानी हो, उसके लिए है ये। सो यहाँ पे आप देख सकते हो अब काफ़ी अच्छा दिख रहा है। सो दोस्तों अभी जो हमें इसके लिंक्स हैं, ये सारे लिंक्स जितने भी सर्विसेज और ये जो भी फुटर में हमारे लिंक्स है और जो ये कंपनी का नाम वगैरह है वो चेंज कर लेते हैं सबसे पहले हम फटाफट से। सो यहाँ पे जो जो हमें नहीं चाहिए हम उसे रिमूव कर देंगे। आ, हमारे केस में एक ही सर्विसेज है अभी हमारे पास। आ, जो सर्विस वाला पेज है अगर हम चेक करें अपनी वेबसाइट पे तो एक ही पेज है। सो यही चाहिए हमें। सो यहाँ पे जस्ट लिंक के अंदर जो है हम अपना ये सर्विस डाल देते हैं और यहाँ पे आ, सर्विस वन की जगह मैं आवर ऑफरिंग कर देता हूँ। ओके, और यहाँ पे चेकआउट करते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो आवर ऑफरिंग में जो हमारा लिंक है वो आ चुका है। सो इसी तरीके से अबाउट अस वाला जो है इसके अंदर भी हमारे पास अभी अबाउट वाला ही पेज है। सो लेटर ऑन हम प्राइवेसी वाला पेज भी ऐड करेंगे इसके अंदर। फ़िलहाल अबाउट रहने देता हूँ मैं और इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे जो है आप देख सकते हो अबाउट हमारा आ चुका है। सो, और रिसोर्सेज के अंदर भी दोस्तों हमारे पास जो है वो टेस्टिमोनियल्स है, तो मैं बाकी रिमूव कर देता हूँ और इसके अंदर भी टेस्टिमोनियल्स डाल देता हूँ। ठीक है दोस्तों। सो, इस तरीके से जो हमने देख सकते हो आप यहाँ पे हमने आवर ऑफरिंग और ये फुटर में भी हमारा जो लिंक्स है वो काम कर रहा है। बाकी जो सोशल आइकन्स है, आपको जितने भी आइकन्स इनमें से मान लो अगर कोई नहीं चाहिए तो आप उसको भी जस्ट अ मिनट में इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। और यहाँ पे छोटा, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सोशल आइकन्स हैं। जैसे मान लो अगर आपको लिंक्डइन नहीं चाहिए तो ये पूरा जो लिंक्डइन वाला पार्ट है इसको आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो। ये पूरा एंकर टैग जो है इसको अगर मैं रिमूव कर दूँ तो देख सकते हो, अगर कंट्रोल एस करता हूँ तो यहाँ पे देखो लिंक्डइन का जो आइकन है वो हट गया है। सो इसी तरीके से आप जो सा आइकन चाहते हो वो रिमूव कर सकते हो और जो लिंक्स है वो आ, अपना जो सोशल आइकन्स के यहाँ पे आप अपने लिंक्स से रिप्लेस कर सकते हो। सो ये तो काफ़ी ईजी है, ये मेरे इसमें ऑलरेडी अपडेटेड है तो इसके अंदर मैं कुछ भी नहीं कर, चेंज कर रहा हूँ। और बाकी आ, हमारा जो फुटर है वो भी ओके है। आ, हमें फुटर का कलर भी चेंज करना है दोस्तों। अभी ये ग्रे कलर का है, सो हमें अपने को तो वॉयलेट कलर चाहिए था, तो हम वॉयलेट कलर यूज करेंगे अपना।
सो, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, एक मिनट मैं एरर चेक कर लेता हूँ, कोई एरर तो नहीं है ना कंसोल में भी। ओके, कोई एरर नहीं है दोस्तों। सो, यहाँ पे देखो इसके अंदर तो लिंक आ रहा है और होवर इफेक्ट भी डला हुआ है, बट इसके अंदर कोई भी लिंक नहीं आ रहा दोस्तों, इसके अंदर भी लिंक होना चाहिए। सो, यहाँ पे Navbar के अंदर ना हमें अपने लोगों के अंदर एक लिंक डालना है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि हमने लोगों के अंदर अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे तो आ, यहाँ पे देखो यहाँ पे लिंक यूज किया हुआ है। सो, मैं इसी लिंक को कॉपी कर रहा हूँ दोस्तों और इसको मैं ऐड करूँगा अपने Navbar में। सो Navbar के अंदर जहाँ पे भी हमने अपना लोगो यूज़ किया है, आप कंट्रोल एफ करके यहाँ पे कंट्रोल एफ करके लोगो सर्च कर सकते हो। ठीक है, ये रहा। सो, इसके अंदर क्या करना है आपको, जस्ट I M G tag के बाहर जो है ये क्लास ऐड कर देना है और इसको I M G tag के बाद बंद भी कर देना है। ठीक है दोस्तों, सो ये इस तरीके से आपको क्लोज कर देना है इसको और कंट्रोल एस कर देना है। सो अगर हम चेकआउट करें तो अभी देखो ये कुछ एरर देने लग गया हमें। जैसे ही हमने सेव किया, वो एरर इसलिए आ रहा है दोस्तों क्योंकि देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है link is not defined. Okay, यहाँ पे तो कोई एरर नहीं आ रहा, बट यहाँ पे देखो आप एरर आ रहा है, reference error, link is not defined. So link is not defined इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने लिंक को कॉल तो कर दिया बट ये वाला जो इम्पोर्ट है वो हमने नहीं किया है। सो, मैं इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर देता हूँ और कंट्रोल एस करता हूँ। सो देख सकते हो अब हमारा जो ये एरर है वो चला गया है। रिफ्रेश करते हैं एक बारी और जो हमारा लिंक है इसके अंदर भी आ चुका है। सो बेसिकली अभी हमारा ये आ, सारा जो Navbar और हेडर फुटर है वो अच्छे से काम कर रहा है। सो, हमारा Navbar और जो फुटर है दोस्तों वो पूरी तरीके से अब रेडी है। अब ओके, कलर चेंज करने का और रहता है, सो मैं कलर भी चेंज कर ही देता हूँ। हमें वॉयलेट कलर चाहिए एक्चुअली। अगर आपको ग्रेडियंट वगैरह यूज करना है तो आप आ, जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। जैसे यहाँ पे बहुत सारे ग्रेडियंट को कैसे यूज करना है वो भी दिया हुआ है, तो आप किसी को भी यहाँ से डायरेक्टली, जैसे मान लो मुझे ये वाला ग्रेडियंट यूज करना है अपने फुटर में, तो फुटर में आना है और आपको आ, ये रहा फुटर, सॉरी Navbar में ही करके दिखा देता हूँ। मान लो Navbar में मुझे करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे फ़िलहाल नैव जो क्लास है आ, उसके अंदर बीजी ग्रे यूज हो रहा है। अगर मान लो मैं इसको आ, अपने जो आ, ये ग्रेडियंट है उससे रिप्लेस करता हूँ और सेव करता हूँ तो आप देखोगे कि ये जो ग्रेडियंट है वो यूज हो चुका है। इसी तरीके से आप इसके अंदर जो भी कलर कॉम्बिनेशन है वो आप चेंज भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जो भी मतलब यहाँ पे बहुत सारे कलर ऑलरेडी अवेलेबल है यहाँ पे। सो यहाँ पे आप कोई भी कलर अपने अकॉर्डिंग जो है वो चूज कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे इन्होंने ऑलरेडी दिया हुआ है जो भी कलर आप यूज कर सकते हो। तो इसको आप चेकआउट कर सकते हो कि आ, मतलब आपके अकॉर्डिंग जो भी आपके ब्रांड से जो मैच करता है वो कलर जो है आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे सारा का सारा दिया हुआ है दोस्तों, बहुत सारे कलर हैं इसके अंदर से जो आपको मन करता है वो आप यूज कर सकते हो। मान लो मैं इंडिगो यूज करना चाहता हूँ, नहीं वॉयलेट यूज कर लेते हैं हम अपने प्रोजेक्ट में। तो वॉयलेट कलर के लिए मैं सीधा बस बीजी वॉयलेट यूज करता हूँ, मैं ग्रेडियंट यूज नहीं करता हूँ। सो यहाँ पे जस्ट बीजी वॉयलेट और यहाँ पे इसको जो है मैं 900 इसकी थिकनेस दे देता हूँ और सेव करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे कि हमारा जो ये कलर है वो वॉयलेट में आ चुका है। सो यहाँ पे भी मैं फुटर के अंदर भी मैं सेम कलर यूज कर लेता हूँ। यहाँ पे बीजी ग्रे को चेंज कर लेते हैं बीजी वॉयलेट में। सो यहाँ पे 900 ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो हेडर एंड फुटर है वो पूरी तरीके से अभी रेडी है। अगर ये कलर का जैसे ये ग्रेइश कलर आ रहा है, अगर आप चाहते हो इसको वाइट करना तो वो भी आप कर सकते हो। जस्ट आपको क्लास चेंज करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हो टेक्स्ट ग्रे हंड्रेड दिया हुआ है। अब अगर एड्रेस के अंदर मैं हंड्रेड कर दूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे देखना आप एड्रेस थोड़ा जो है लाइट हो गया है। सो इसी तरीके से आप वाइट भी यूज कर सकते हो। ये सारा सी एस एस जो भी क्लासेस है टेलविंड के आप अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ मैंने नोटिस करी, आ, हमारा जो आ, ये तो सही तरीके से काम कर रहा है। एक तो आप देखो यहाँ पे एक ये आ, जो फर्स्ट हमारा मेन्यू आइकन है उसके अंदर ये जो ब्लैक का बैकग्राउंड आ रहा है एक्टिव लिंक का, और प्लस जो ये भी हमारे जो आइकन्स है ना, ये ये तो सेंटर में दिख रहा है हमें, बट ये थोड़ा सा ऊपर है। सो इन दोनों चीज़ों को भी हम फिक्स कर लेते हैं ताकि जो हमारा Navbar है वो जो बिल्कुल हमारे जो डिजायर्ड है हमारा वो उसके अकॉर्डिंग दिखे। सो उसको फिक्स करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे आ, इसको पैडिंग दे देते हैं थोड़ा सा। अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करूँ और मैं देखूँ अगर इस वाले पे ओके इसको चेक करूँ तो इस वाले फ्लैक्स के अंदर जो है हम अगर पैडिंग डाल दें, पैडिंग टॉप कर देते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो आप, आ, इसको आप सर्च भी कर सकते हो दोस्तों। अगर मान लो आपको ये कोड में फाइंड आउट करने में दिक्कत हो रही है तो इसको सीधा इस क्लास को आप कॉपी करो आ, इस तरीके से और यहाँ पे जो है कंट्रोल एफ करोगे तो मे बी ये नहीं दिखा रहा। देखो अगर ये वाला पार्ट अगर सर्च करूँ तो यहाँ पे ये आ रहा है। सो क्लास इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि हमने क्लास नेम यूज कर रखा है, ना कि क्लास नेम। बट यहाँ पे देखो आप क्लास दिखा रहा है ये। सो ये रेंडरिंग का पार्ट है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आ, एक काम करता हूँ, पैडिंग टॉप दे देता हूँ और पैडिंग टॉप में मैं वन पॉइंट वन नहीं टू दे के देखते हैं। ओके, पैडिंग टू डाल देते हैं और अब देख सकते हो दोस्तों ये अब काफ़ी हद तक सही दिख रहा है। सो, अब ये जो एक्टिव कलर आ रहा है ना दोस्तों, अगर इसको भी अपने को रिमूव करना है, इस एक्टिव कलर को जो है उसको रिमूव करने के लिए, क्योंकि दोनों पे ही आ रहा है, आप देख सकते हो मोबाइल व्यू पे भी आ रहा है और डेस्कटॉप पे भी आ रहा है। सो, इसको आप देख सकते हो यहाँ पे आ, जो जो हमारा नेविगेशन जो मैपिंग हुई है, यहाँ पे कंडीशन डाल के दो C S S classes use कर रखा है। आप देख सकते हो आइटम डॉट करंट के अंदर अलग दे रखा है, बाकियों के अंदर अलग दे रखा है और ओवरऑल अलग दे रखा है। तो इसको तीन तरीके से डिवाइड कर रखा है। तो आप चाहो तो अगर अलग-अलग कलर इसके अंदर चेंज करके यूज कर सकते हो। एक तो तरीका ये भी है, मान लो आपको सेम दिखाना है तो आप जस्ट यहाँ पे नीचे वाले को पेस्ट कर दो और कंट्रोल एस करोगे तो आप देखोगे कि आ, अभी मैंने डेस्कटॉप पे चेंज किया है तो आप देखोगे कि यहाँ पे ये जो है वो पूरी तरीके से सेम हो चुका है। बट दूसरा तरीका ये भी है कि हम जो भी ये क्लासेस यूज हो रहे हैं ना दोस्तों, अगर मान लो मैं इसको एक बार अपने इधर नोट में कॉपी कर लेता हूँ और ये हो रहा है और ये हो रहा है। सो, इसको स्पेस दे के इसको भी सेव कर लेता हूँ। सो, मैं एक काम और कर सकता हूँ, सिंपली इन्होंने जो कंडीशन लगा रखी है उस कंडीशन को मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे डायरेक्ट मैं ये जो सारे क्लासेस है इसको कॉल कर देता हूँ। सो, यहाँ पे इस तरीके से भी और कंट्रोल एस करता हूँ तो आप देखोगे कि जो हमारा रिजल्ट है उसमें कोई भी चेंज नहीं है, वो हमारा सेम आ रहा है। बेसिकली हमने जो अलग से आइटम डॉट करंट पे जो अलग से सी एस एस दिया हुआ था उसको हमने रिमूव कर दिया। सो, आप अपने जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग जो है वो आप यूज कर सकते हो अगर आपको जैसा ठीक लगता है। सो सेम आपको मोबाइल मेन्यू के लिए भी करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे भी ये इसी तरीके से आ रहा है। सो मोबाइल मेन्यू में भी देखो सेम प्रोसेस यूज किया हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ, अपने को ये वाला चाहिए पूरा, यहाँ पे एक काम करता हूँ मैं इस तरीके से ये वाला चाहिए और हमें चाहिए ये ब्लॉक वाला पार्ट, ठीक है। सो ये ब्लॉक वाला पार्ट डाल देते हैं, बाकी जो ये हमें ये नहीं चाहिए था ये पूरा जो है हम रिमूव कर देते हैं और इसको कंट्रोल एस करते हैं। सो अब देखो दोस्तों यहाँ पे जो हमें चाहिए था वो अब हमें मिल चुका है। बाकी यहाँ पे आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि ये ज़्यादा डार्क दिख रहा है जो अच्छा नहीं दिख रहा, तो इसको मान लो मैं फोर हंड्रेड कर देता हूँ तो ये आई थिंक बेटर दिखेगा। अब देखो इस तरीके से फाइव हंड्रेड करके देखते हैं। सो, अब होवर पे देख सकते हो ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। सो, इसके अंदर कलर कॉम्बिनेशन तो आप जैसा चाहो वैसा यूज कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग जो कलर है आप यहाँ से रेफ़र कर लेना, जो भी आपको कलर स्कीम चाहिए। यहाँ पे मैं कलर सर्च करता हूँ तो मान लो यहाँ पे जो कलर्स हैं वो बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो जो भी कलर यूज करना है आपको, किस तरीके से यूज करना है वो भी आप रेफरेंस जो है वो Tailwind CSS पे रेफ़र कर सकते हो। सो इसको मैं सेव करता हूँ और आप अगर आप अब हमारा प्रोजेक्ट देखोगे तो ये जो हेडर और फुटर है जो हमारा रिक्वायर्ड रिक्वायरमेंट था वो फुलफ़िल हो चुका है और हमने हेडर और फुटर जो है वो कम्प्लीटली जो है अपना तैयार कर लिया है। देख सकते हो यहाँ से मैचिंग करके कोई दिक्कत नहीं है, बस हमारे पास एक ये बटन नहीं है, इसको भी लेटर ऑन हम बनाएंगे कि कैसे बनाना है। ये भी बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना है, एक बटन ऐड करना है अपने को। सो, यहाँ पे हेडर और फुटर का काम जो है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम जो मूव ऑन करेंगे दोस्तों अपने कंपोनेंट्स के ऊपर मूव करेंगे। जो भी हमने ये कंपोनेंट्स बना रखा है, सर्विसेज, क्लाइंट और जो भी स्पेशलिस्ट वगैरह, यूट्यूब वीडियो का, ये बारी बारी से सारे कंपोनेंट्स पे अब वर्क करेंगे।